बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, Astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra। आज बात करेंगे maa skandmata की पूजा से आपको क्या लाभ होगा। देखिए, नवरात्र के पांचवें दिन मां स्कंदमाता का पूजन किया जाता है और maa skandmata की पूजा से मोक्ष के द्वार खुल सकते हैं। समस्त इच्छाओं की पूर्ति maa skandmata करती है। स्कंद माता का नाम कैसे पड़ा ये आपको बताएंगे, फिर बताएंगे क्या लाभ होता है। तो देखिए, भगवान स्कंद, जिन्हें आप कुमार कार्तिकेय के नाम से भी जानते हैं, ये देवताओं की तरफ से सेनापति बने थे जब देवताओं और असुरों का संग्राम हुआ था। और पुराणों में ऐसा वर्णन मिलता है कि भगवान स्कंद की माता होने के कारण ही जो है देवी के इस रूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। स्कंद माता की चार भुजाएं हैं। माँ के हाथ में कमल पुष्प है, एक हाथ वर मुद्रा में है और माँ कमल आसन में विराजमान होती हैं, इसलिए इन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है। maa skandmata का वाहन सिंह है। maa skandmata की उपासना करने से भक्तों की सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और जीवन में सुख शांति बढ़ती है। जब आप स्कंद माता का पूजन करते हैं तो कुमार कार्तिकेय यानी भगवान स्कंद का भी पूजन हो जाता है, क्योंकि वो माँ के गोद में विराजमान है। और जब स्कंद भगवान का भी पूजन हो जाता है तो पराक्रम बढ़ता है, निडरता बढ़ती है और तेज की प्राप्ति होती है। तो एक पूजा से दो दो लाभ होते हैं। तो आपका सबका दिन शुभ हो। maa skandmata की कृपा आपको प्राप्त हो। maa skandmata के स्वरूप का ध्यान करके आप दुर्गा जी को पुष्प अर्पित करिए, अक्षत अर्पित करिए, घी का दीपक जलाइए, दुर्गा चालीसा का पाठ करिए और दुर्गा जी की आरती करिए। मन ही मन स्कंद माता को प्रणाम करिए। maa skandmata की कृपा आपको मिलेगी। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।